हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को आज के इस वीडियो में। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो है Kawasaki W175 Street भारत में हुई लॉन्च। बजाज ऑटो से अलग हुई कंपनी कावासाकी। हालांकि कावासाकी एक विदेशी कंपनी है, जापान की कंपनी है और जापान से शुरू हुई कंपनी भारत में आई, बजाज ऑटो के साथ पार्टनरशिप की। कितने दिनों तक पार्टनरशिप रही, उसके बाद पार्टनरशिप टूटी, कब पार्टनरशिप टूटी और उसके बाद अब कावासाकी ने भारत में अपना बाइक लॉन्च किया है। तो फ्रेंड्स, बजाज ऑटो की स्थापना 29 नवंबर 1945 को Messrs Bachhraj trading corporation private limited के रूप में हुई थी। उन्नीस सौ चौरासी में बजाज ऑटो ने स्थानीय बाजार में मोटरसाइकिलों के उत्पादन और बिक्री का विस्तार करने के लिए सहयोग करते हुए कावासाकी के साथ एक तकनीकी सहायता समझौते पर हस्ताक्षर किया। मतलब कि उन्नीस सौ चौरासी में कावासाकी और बजाज एक समझौता करते हैं और उसके बाद दोनों की गाड़ी चलती है। आपने बजाज कावासाकी का फोरेस्ट चैंपियन भी देखा होगा, आपने कावासाकी का हुडी बाबा भी देखा होगा, आपने कावासाकी कावासाकी का कैलिबर भी देखा होगा। तो फ्रेंड्स, इसके साथ यात्रा चल पड़ती है और अच्छे यात्रा चलती है और इसके बाद 2017 में इन दोनों का अलगाव होता है और दोनों अलग-अलग बट जाते हैं। बजाज कंपनी अलग अपना रुख लेकर के चलती है और कावासाकी अपना। तो उसी बीच अब W175 Street को भारत में लॉन्च करती है कावासाकी कंपनी। कितना दमदार है इसका इंजन, इसके बारे में आज हम लोग जानते हैं। तो Kawasaki W175 Street में 177 सीसी का single cylinder engine, air cooled engine है, जो पुराने मॉडल की तरह ही बना हुआ है और इसमें विशेष कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया है। इसका इमेज भी आपको दिख रहा होगा। इसका इंजन 7500 आरपीएम, मतलब कि रनिंग पर मिनट, इंजन 7500 आरपीएम 12.9 बीएचपी की पावर जनरेट करने में सक्षम है। अगर फीचर्स की बात करें तो इसमें एक छोटे से एलसीडी डिजिटल इनसेट के साथ एक बेसिक हाइलोजन हेडलाइट और बड़े पैमाने पर एनालॉग इंस्ट्रूमेंट दिया गया है, जो इसके स्ट्रीट लुक को पूरा करती है। अगर Kawasaki W175 Street की ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें फ्रंट में टेलीस्कोपिक फॉर्क, रियर में डबल शॉक एब्जॉर्बर लगा हुआ है। ग्राउंड क्लियरेंस को 165 मिलीमीटर से घटाकर एक सौ बावन मिलीमीटर कर दिया गया है। सीट की ऊंचाई की बात करें तो सीट की ऊंचाई भी सात सौ छियासी पॉइंट फाइव मिलीमीटर से घटा करके 245 एम एम कर दिया गया है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है। कावासाकी ने अपने सबसे किफायती मोटरसाइकिल W175 urban टेट्रो का नया संस्करण पेश किया है। इसे W175 Street कहा जाता है। इसकी कीमत 1.35 लाख मतलब एक लाख पैंतीस हजार रुपये तक एक शोरूम प्राइस के रूप में हो सकती है। फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट में जरूर बताइएगा। और Kawasaki W175 को भारत में लॉन्चिंग पर आपकी क्या राय है ये जरूर कमेंट में बताइएगा। थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।